जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए मती का सुसमाचार अध्याय 12 आयत 36। The Gospel of Matthew chapter 12 verse 36 आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो जो निकम्मी बातें मनुष्य कहेंगे, न्याय के दिन वे हरेक उस बात का लेखा देंगे। यहाँ पर यीशु मसीह सिखाता है कि हम सबको हमारे शब्दों पे ध्यान देना है, क्योंकि वचन हमें सिखाता है कि जो जो निकम्मी बातें मनुष्य कहेगा, मनुष्य को उन बातों का लेखा प्रभु से देना पड़ेगा। इंग्लिश में इस्तेमाल किया हुआ शब्द है केयरलेस वर्ड्स, मतलब बिना सोचे समझे हम जो भी बोलते हैं, हमको लगता है बस हमने तो उस समय पर गुस्से में बोल दिया या फिर नाराजगी में बोल दिया, हमने ऐसा सोचकर नहीं बोला। लेकिन मेरे प्रियो, प्रभु के सामने ये सारी बहाने नहीं चलेगा। परमेश्वर कहता है जो जो शब्द तुम्हारे मुंह से निकलता है उन सारे शब्दों का लेखा तुम्हें प्रभु से देना पड़ेगा। बहुत से वक्त हम लोग अपने बारे में नेगेटिव बोलते हैं। हम लोग आईने में देखकर कहते हैं काश मैं और लंबी होती, काश मैं और गोरी होती, मेरा नाक सीधा होता, मेरा बाल घने होते। इस प्रकार की बहुत सारी बातों को हम बोलते हैं। या फिर हम सोचते होंगे और सोचने के बाद हमारे मुंह से निकलता है कि मैं सुंदर नहीं हूं। लास्ट में हम ये कंक्लूजन में आ जाते हैं कि मैं दिखने में खूबसूरत नहीं हूं। मेरे प्रियो, हम प्रभु के खिलाफ बात कर रहे हैं। परमेश्वर कहता है कि मैंने तुम्हें अपने सदृश में बनाया। हम कौन होते बोलने वाले कि हम सुंदर नहीं हैं? हम प्रभु के नजर में सुंदर है। प्रभु हमसे बहुत प्यार करता है। काफी बार कुछ लोग कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं तो बेकार इंसान हूं। मेरे प्रियो, किसने कहा आप कुछ नहीं कर सकते? ये तो आपके मुंह से निकलने वाला झूठ है। वचन तो हमको सिखाता है कि परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा हम सब कुछ कर सकते हैं। हम प्रभु के लिए श्रेष्ठ है। प्रभु हमारे द्वारा कुछ करना चाहता है, हम बेकार नहीं है। तो हमें ध्यान देना है कि हम क्या बोल रहे हैं। कभी-कभार हम लोग इस प्रकार भी बोलते हैं, मेरा तो मर जाना ही सही है, या मैं इस घर छोड़कर जाऊंगी, मैं मर जाऊंगी, या मैं अपने परिवार के लिए एक बड़ा बोझ है। इस प्रकार के शब्द जब हमारे मुंह से निकलता है, हमें ध्यान देना है कि हम प्रभु के खिलाफ बोल रहे हैं। हम हमारे जीवन को नहीं ले सकते हैं। हमारा जीवन प्रभु के हाथ में है। तो मैं मर जाऊंगी करके ऐसे शब्दों को हमें नहीं बोलना चाहिए। मैं बाइबल में से एक उदाहरण देना चाहती हूँ जहां पर लोग इस प्रकार के शब्द बोले। गिनती का किताब 14वीं अध्याय और दूसरी आयत, नंबर्स चैप्टर 14 वर्स 2 में हम पढ़ सकते हैं।
इजरायली लोग परमेश्वर के खिलाफ बलवा किया और वो लोग बुड़बुड़ाने लगे और सारी मंडली उनसे कहने लगी, भला होता कि हम मिस्र ही में मर जाते या इस जंगल ही में हम मर जाते। हम जानते हैं कि परमेश्वर ने किस प्रकार अद्भुत रीति से इजरायलियों को मिस्र देश में से निकाल कर लेकर आए। और अब जंगल में इजरायली लोग कह रहे हैं कि अच्छा होता कि हम यही मर जाते। मेरे प्रियो, ये लोग बिना सोचे समझे बोल रहे हैं, लेकिन परमेश्वर क्या कहता है? गिनती का किताब चौदहवीं अध्याय और अट्ठाईसवीं आयत, नंबर्स 14 वर्स 28 में हम इस प्रकार पढ़ते हैं, इसलिए उनसे कह कि यहोवा की यह वाणी है कि मेरे जीवन की शपथ, जो बातें तुमने मेरे सुनते कही है, निस्संदेह मैं उसी के अनुसार तुम्हारे साथ व्यवहार करूँगा। परमेश्वर कितना दुखी है। परमेश्वर कहता है तुम मरना चाहते हो, जंगल में ही मरना चाहते हो, तुमने जैसे कहा वैसे ही तुम्हारे साथ होगा। और मेरे प्रियो, हम जानते हैं मिस्र देश में से जितने इजरायली लोग निकले उस पीढ़ी में से दो ही लोग वायदे के देश में प्रवेश कर पाए, बाकी के सारे लोग जंगल में मर गए। कितनी दुख की बात है। ये लोगों ने जो गलत शब्द बोला उसी का फल को उन्होंने अपने जीवन में काटा। एक और उदाहरण को मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। उत्पत्ति का किताब 27वीं अध्याय और 13वीं आयत, जेनेसिस चैप्टर 27 वर्स 13। यहाँ पर हम पढ़ते हैं रिबका क्या कहती है। रिबका कहती है, हे मेरे पुत्र, श्राप तुझ पर नहीं मुझ ही पर पड़े। हम जानते हैं रिबका चाहती थी कि उनका छोटा बेटा को अपने पिता से आशीष मिले, जबकि पिता बड़ा बेटा को आशीष देना चाहता था। और इसलिए रिबका अपने छोटे बेटे से कहती है कि तू अपना बड़ा भाई के जैसे एक्टिंग कर, उनका वस्त्र पहन ले, पिता के पास जा, उनको धोखा दे दे और उनका सारा आशीष को ले लो। तब याकूब कहता है, माँ, अगर पिता ने इस बात को पहचान लिया कि मैं पहलौटा नहीं हूँ, मैं दूसरा बेटा हूँ, तो आशीष के बदले मेरे ऊपर श्राप आएगा। तो माँ कहती है, वही आयत हमने पढ़ा, हे मेरे पुत्र, श्राप तुझ पर नहीं मुझी पर पड़े। रिबका यहाँ पर स्वयं के ऊपर श्राप को इनवाइट करती है। और हम जानते हैं उस घटना के बाद दोनों भाइयों के बीच में लड़ाई होता है, याकूब उस घर को छोड़कर भाग जाता है। लेकिन रिबका क्या कहा था उस समय पर, श्राप मुझ पर पड़ा, और उसके जीवन में ऐसा श्राप पड़ा कि वो उसके बाद अपना बेटा को देख नहीं पाई। एक माँ के लिए इससे बड़ा दुख और दर्द क्या हो सकता है? क्यों हुआ? क्योंकि वो स्वयं अपने मुंह के द्वारा, शब्दों के द्वारा अपने जीवन में ये दुख को लेकर आई। मेरे प्रिय भाई बहनों, आज हमें ध्यान देना है हम क्या बोलते हैं।
हम ये नहीं बोलना चाहिए गुस्से में बोला, निराशा में बोला, हमने मजाक में बोला। नहीं प्रियो, प्रभु के सामने हम ऐसे नहीं बोल सकते हैं। हमें ध्यान देना है। आज से लेकर हम लोग एक निर्णय लेंगे कि हम लोग नेगेटिव बातों को या प्रभु के खिलाफ कोई भी बात को हम नहीं बोलेंगे। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु। परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ हम में से हर एक जन अपने शब्दों पर ध्यान देने वाले बन जाए। प्रभु, हमारे मुंह की चौकसी करने वाले हम बन जाए। प्रभु जी, हमें हर एक शब्द का लेखा देना है। उस बात को हमारे मन में रखते हुए हमारे मुंह से निकलने वाले हर एक शब्द आपकी महिमा के लिए होने पाए। प्रभु जी, आपके खिलाफ, लोगों के खिलाफ हम कुछ भी ना बोले परमेश्वर पिता। प्रभु, हर एक श्राप जो पिछले दिनों में हमने हमारे शब्दों के कारण अपने जीवन पर हमने लाया है, उन सारी बातों को आप माफ़ कर देना परमेश्वर। एक नई शुरुआत आज से लेकर होने पाए कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ। प्रभु, वचन सुनने वाले हर एक जन आशीषित होने पाए। आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। God bless you all. जय मसीह की।